Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, electric scooter दो टाइप के होते हैं, हाई पावर्ड electric scooter और Low powered electric scooter. और ये जो Low powered electric scooter होते हैं, इन्हें चलाने के लिए ना तो driving license का ज़रूरत है, ना ही registration कराने का ज़रूरत है। वैसे ये नियम तो बहुत ही पुराना है, लेकिन बहुत सारे लोगों को इसकी जानकारी नहीं है, इसलिए मैं इसके बारे में इस वीडियो को बना रहा हूँ। और आगे इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि Low powered electric scooter का क्राइटेरिया क्या है। साथ ही मैं आपको ये भी बताऊंगा कि वो कौन से ऐसे दस Low powered electric scooter है जिन्हें आप चला सकते हो बिना डीएल का, बिना registration कराए। तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। अब फ्रेंड देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि Low powered electric scooter के कैटेगरी में आने के लिए ये जरूरी होता है कि जो electric scooter है उसका जो electric motor है उसकी जो कैपेसिटी है वो दो सौ पचास वॉट या उससे कम होनी चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। साथ ही electric scooter का जो top speed है वो पच्चीस kmph से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, top speed पच्चीस kmph ही होना चाहिए। तो ये जो भी scooter होते हैं इलेक्ट्रिक वाले, जो कि इन दोनों क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं, वो लो पावर्ड की कैटेगरी में आ जाते हैं और इन्हें चलाने के लिए डीएल नहीं चाहिए, registration नहीं चाहिए। साथ ही जो इंश्योरेंस होता है वो भी ऑप्शनल है, चाहो तो आप करा लो, चाहो तो आप नहीं कराओ, लेकिन यहाँ पे भी एज लिमिट होता है। ऐसा नहीं है कि बारह, तेरह, चौदह साल के बच्चे इसे चलाएं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो मिनिमम एज लिमिट है वो है सोलह साल, सोलह साल या फिर उससे ज़्यादा के लोग ये जो Low powered electric scooter है उसे चला सकते हैं। अब friends, top ten low powered electric scooter को बताने से पहले मैं यहाँ पे दो पॉइंट्स क्लियर करना चाहूँगा। देखिए, पहला पॉइंट ये है कि बहुत सारे ऐसे जो Low powered electric scooter होते हैं जिनका जो electric motor है उसकी जो एक्चुअल कैपेसिटी है वो तीन सौ वाट, चार सौ वाट या उससे ज़्यादा होती है। साथ ही इनका जो top speed है वो भी तीस प्लस चला जाता है, चालीस प्लस भी चला जाता है। तो ये बात आपको पता होना चाहिए। अब दूसरा पॉइंट ये है कि बहुत सारे लोगों को इस तरह का जो क्यूरीज है, जो डॉट्स है, वो होता ही है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि रिसेंटली मैंने Getclear App के साथ पार्टनरशिप किया है। इस ऐप में आपको मेरे अलावा India के टॉप मोस्ट ऑटोमोटिव एक्सपर्ट्स मिल जाएंगे और इस ऐप के जरिए आप मुझे और बाकी के एक्सपर्ट्स को ऑडियो कॉल, वीडियो कॉल और चैट के लिए आसानी से बुक कर सकते हो। बुक करने के बाद बुकिंग सेक्शन में मीटिंग क्रिएट हो जाएगा जहां से आप ज्वाइन कर सकते हो। उसके बाद वन ऑन वन कन्वर्सेशन के थ्रू आपके जितने भी डाउट्स है, जितने भी क्यूरीज है, वो मैं क्लियर करने वाला हूं। तो ऐप का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ऐप को आप जरूर से डाउनलोड कर ले। चलिए अब मैं आपको बताने वाला हूं top ten low powered electric scooter के बारे में। पहला है Hero electric Optima E five, दूसरा है Hero electric Optima E two, next है Okinawa r thirty, next है Okinawa Lite, नेक्स्ट है Hero electric flash e two, next है एम्पियर रियो एलाइट, नेक्स्ट है लोहिया ओमा स्टार एल आई, नेक्स्ट है EeVe Xeniaa, नेक्स्ट है EV फोर यू और आखिरी में है टेको इलेक्ट्रा इमर्ज। तो friends, low powered electric scooter से जुड़ी हुई ये जानकारी आपको पहले से थी कि नहीं थी, ये आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। और इन केस अगर आपको कभी लेना हो तो इनमें से कौन सा electric scooter आप लोगे, ये भी आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.